हेलो एवर्वन माई नेम इजनुप सिंग और आप देख रहे हैं CNC टेक एसकील चैनल दोस्ता आज हम लोग देखेंगे कि CNC, BMC और HMC तीनों मसीन की जो प्रवाम में लाइफ डाली जाती है एक तो होता है सिस्टम से लाइफ डालना मतलब कंट्रोल पैनल का अंदर जाकर लाइफ डालना उससे क्या होता है कि हमारा जैसे कभी setup चेंज होता है तो उस टाइम उस टाइम क्या होता है को वहीं दोवारा वहीं लाइफ चलते रहता है ठीक है इसमें क्या होता है कि जैसे setup होता है तो एक हमें custom microse हम बना देते हैं एक variable डाल देते हैं जिसके माधियम से हम tool light को हम अलग-अलग setup में अलग-अलग जेगे हम चला सकते हैं ठीक है दोस्त तो चलिए मैं आपको explain करूँगा और मेरे पास program में मैं आपको भी दिखाऊंगा कि मैंने program में कैसे tool light को यूज कर रखा है ठीक दोस्त तो आप video के end तक बने रही है मैं कोसिस करूँगा आपको एक-एक चीज समझाने को अगर नहीं समझ माय तो आप comment कीजिएगा विल्कुल आपकी help की जाएगी तो चलिए start करते हैं देखिए यह जेनरल बनाया हूं कि यहां कहां प्रवाम में in करना होता है प्रवाम तो आपको पता है ठीक है नहीं पता है तो उपर भी मैं दिखा दूगा कि कैसे प्रवाम में डाला गया कहां डाला गया क्या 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 मैंसिन किया गया तो चलिए देखिए if h501 greater than 2000 right go to 420 देखिए h501 यह जो variable है यह जो variable है यह कह रहा है कि जब greater than 2000 जब 2000 से जब 501 बड़ा हो जाएगा तो यह go to 420 पे जाएगा 420 क्या है यह sequence number 420 है मैं अभी आपको में दिखाऊंगा तो n 420 पे चला जाएगा यह बड़ा किस तरह हो जाएगा देखिए इसमें होता क्या है कि अब हमने तो पर डाल दिया यहाँ पर समझने कोशिश किए अब क्या होगा कि हैज 500 जैसे हमारा पूरा यह चल जाएगा तो क्या होगा हैज 501 एक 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 प्लस वन मतलब जो हमारा 501 वाला जो तूल चलेगा वो लास्ट में जैसे खतम होगा तो हमारा जो micro यह होता है तो जो यह 501 है इसमें एक आके और जूर जाएगा तो इसमें इसका कहने का मतलब यह है कि यह जितने बार टूल चलेगा मालब एक साइकल में एक जगे चल रहा है एक बार में complete हो गया तो एक वहाँ एड हो जाएगा तो इसी तरह करके एक एड करके जब यह 2000 उपर बन जा तो जैसे 2000 उपर जाएगा तो गो टू 120 120 चार सो बीस पीस से ट्रांसपर करतेगा 420 हमारे कहा है सिक्वेस्स नंबर 420 है अब यह पढ़ता कहा है एंड 30 के बाद पढ़ता है रइट 30 जैसे हमारा प्रवाम एंड एंड रिसेट होता है उसके नीचे डाला जाता है उसके बा सब्सक्राइब करता है जो कि हम हमें बताता है कि टूल लाइफ आ गया है यह एक अलारम जेनरेट करने के लिए कोड होता है आपका मसीन चलेगा निए वहां कुछ न कुछ अलारम आ जाएगा आपको समझ में आ गया होगा 420 पे जाने के बाद इसी तरीके से यहां पे और आगे मैं बताऊं आपको जैसे दो नंबर टूल है इसमें भी एक चीज और आपको मैं बता दू जैसे हैज 502 जैसे हम यहां पे क्या है कि हम यहां 602 भी लिख सकते ते कोई दिक्कत है नहीं ठीक है 702 भी लिख सकते ते इसमें कोई दिक्कत नहीं बट यह जो तो तूल नंबर होता है उसी के स्रीष से ही होता है अब आगे दिखाऊंगा देखिए यहां पे हैच यह तूल नंबर 12 है तो हैच 512 हमने लिखा है क्यों कि 512 में हमारा यह जो तूल का डाटा है यह अपडेट होगा यह हर एक टूल के साथ चेंज होगा है ना कि सिक्वेंट नमबर के सांथ चेंज होगा कितने बार गल्ती हो जाती है कितने बंदे कर देते हैं सिक्वें नमबर से कभी नहीं होता है यह भी होगा तो टूल के साथ ही होगा आप 612 लिखिए जो भी टूल नमबर होगा उसका इडेंटिफाई आप यहां डाल दीजिए उससे हमारा जो य यह नीचे 12, 13, यहां पर सारा डाटा हमारा अपडेट होने लगता है तो इस तरीके से आप कंप्यूज मत होईएगा जो भी हमारा टूल नमबर होता है हम है बरियेपल के साथ इसको एड करते हैं और ग्रेटर देन मनिसे बड़ा करते हैं और टूल लाइप डालते हैं trying में कैसे calculate करते हैं वो चीज़ें यहां mention करेंगे पिर जैसे यह जब ड़ड़ा हो जाएगा इससे तो जब हमारा यहां पे ज़्यादा हो जाएगा मालो है 3000 से ज़्यादा value हो यहां हो जाएगी तो यह हमारा machine alarm generate कर देगा तो यह एक format है सारे मतलब जैसे यह लिख देते हैं उसके बाल हम आप उसके नीचे कुछ भी लिखे अपना वर्क वाडिनेट जो भी एक्स वाई-जेड ड्रेलिंग गोरिंग जो भी ऑपरेशन करना एक्स वाई-जेड आप सब डाल दीजे जब फिर लास्ट एंड कैसे करेंगे एंड करेंगे जब हम इसको रिफ्रेंस करेंगे तूल को रिफ्रेंस किये जब M01 लगाने से पहले हम जो भी यहां पर यूज करेंगे 502 यूज करेंगे तो यहां लिखेंगे 500 H502 equal to H502 plus 1 मतलब 502 में एक और एड हो जाएगा रैक तो उसी तरीके देखें H512 हमने यहां यह चीजे होनी चाहिए रैक तो इस तरीके से हमारा तूल लाइफ एक एक करके बढ़ता है यह एक माइक्रो तूल लाइफ डालने का तरीका हुआ चले मैं प्रोगाम में दिखाऊं कैसे डाला जाता है देखिए अगर नहीं समझ माए तो कोमेंट कीजिएगा और वीडियो अच्छी लग रही तो वीडियो का लाइक जरूर किजिएगा दोस्त देखिए टूल लाइफ जो हम डालते हैं यह हमारे पास पचास का यह एक फेस रफ मिलींगे है इसमें क्या है कि मैंने डाला इप है 601 डाला इसमें देखिए मैं थोला सा यहां चेंज किया हूँ 601 ग् पांच हजार मेंसिन किया कि गो टू 420 तो यहां आप 420 नहीं आप 1000 से कुछ भी डाल सकते हैं 420 910 जो भी आप एक दो मैंने जो सिक्वेंस नंबर आप यहां डालिएगा इस पॉइंट पे वह इस मैंने एं 30 से उपर नहीं होना चाहिए यह आपको किलियर होना चाहिए रै समझगे तो यहां पे भी मैंने डाला और यहां पांज चाहर इसका वा डाली में और इसके बाद यहां पे 601 इकलिटू-पांच एक चीज और आप जिएगा, जैसे एक तूल हमारा पांस आफ work पर चल रहा, जैसे एक चोण पर चल रहा, एक 55 पर चल रहा, चपन पर चल रहा, तो आप हर एक जगे डालने के जरुगपर नहीं है, एक तूल का light एक जगे add होता है, कितना होँई travel करता है, कितना होँई work बना फिर देखेगा है यहां चवण में भी चल रहा है चवण पे भी चल रहा है यह अलग 270 कौडिनेट पर चल रहा है ठीक दोश्क तो जो भी एक्सिस के अंगल अब देखें यहां पे फिर यह चेंज हो गया तो जहां हमारे तूल नमबर चेंज होगा वहां पे फिर हम लाइप ना कि हम बीच में लाइफ डाल सकते हैं, यह आपको किलियर हो गया होगा, इसी प्रकार आप लाइफ टर्निंग में डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप बस इस फॉर्मेट का यूज कीजिए, और इसमें कोई दिक्कत है, तो मेरे कमेंट कीजिए, मैं आपका सपोर्ट ज यह हिंदे